ठीक है, आज हमारे पास टॉपिक है mvc के अंदर how to create CRUD application with images using entity framework in A S P dot net M V C। ठीक है, मतलब कि हम एक CRUD एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे। हमने पहले भी CRUD एप्लीकेशन क्रिएट की हुई है, लेकिन images के साथ कोई CRUD एप्लीकेशन क्रिएट नहीं की mvc के अंदर। ठीक है, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह से images के साथ CRUD एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं एंटिटी फ्रेमवर्क को यूज करते हुए। ठीक है, और एंटिटी फ्रेमवर्क की हम यहाँ पे यूज करेंगे डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच। सही है, <clears throat> और डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच में क्या होता है कि पहले से हमारे पास डेटाबेस और टेबल एग्जिस्टिंग होते हैं। ठीक है, उसके अंदर <clears throat> मतलब हमारे पास एक ऐसा टेबल होगा, ठीक है, जो कि एग्जिस्टिंग होगा और उससे रिलेटेड मैं अपनी मॉडल क्लासेस जनरेट करूंगा। ये होता है एंटिटी फ्रेमवर्क के डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। ठीक है, visualstudio में आते हैं, एक न्यू प्रोजेक्ट हम क्रिएट करते हैं। ठीक है, वेब सेलेक्ट करते हैं A S P dot net web application, और यहाँ पे मैं एप्लीकेशन का नाम रखता हूँ CRUD app with images in M V C। सही है, ओके करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आते हैं, एम्प्टी सेलेक्ट करते हैं और एम्प्टी को सिलेक्ट करने के बाद mvc के ऊपर चेक लगाते हैं और ओके करते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ पे प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। तो सबसे पहले क्या काम करना है, हमने एंटिटी फ्रेमवर्क को इंस्टॉल करना है। तो ये हमारा प्रोजेक्ट है। ठीक है, इसके ऊपर राइट क्लिक करो और इसके अंदर हम जाएंगे manage manage new get packages के अंदर। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करो। ठीक है, और एंटिटी फ्रेमवर्क को हमने इंस्टॉल करना है तो ब्राउज पे आ जाते हैं। ठीक है, और यहाँ पे देखो थर्ड नंबर पे आ रहा है एंटिटी फ्रेमवर्क। अगर नहीं आए तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, आपके पास ये आ जाएगा। ठीक है, इसको सिलेक्ट करो और इंस्टॉल पे क्लिक करो और यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं और फिर I accept. ठीक है, देखो फिनिश्ड हो गया यहाँ पे, इसका मतलब ये एंटिटी फ्रेमवर्क इंस्टॉल हो चुका है। ठीक है, अब क्या करना है मुझे, <clears throat> यहाँ पे हम एंटिटी फ्रेमवर्क के साथ यूज करते हैं एंटिटी डेटा मॉडल, जिसका क्या काम है कि हमारे एग्जिस्टिंग डेटाबेस और टेबल के अंदर जो हमारे पास एक टेबल बना हुआ है उससे रिलेटेड मॉडल क्लास क्रिएट करना हमारी mvc एप्लीकेशन के अंदर। ये किसका काम है, एंटिटी डेटा मॉडल का काम है। तो <clears throat> हम चूंकि डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच यूज कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक डेटाबेस और टेबल बनाना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे जाता हूँ अपने S Q L server management studio में और एक डेटाबेस हम क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे अपने डेटाबेस के ऊपर राइट क्लिक करता हूँ, न्यू डेटाबेस पे जाते हैं। ठीक है, डेटाबेस का नाम मैं रखता हूँ यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल डी बी। ठीक है, और यहाँ पे आके ओके करते हैं तो ये डेटाबेस हमारा क्रिएट हो जाएगा एग्जाम्पल डी बी के नाम से।
ठीक है, देखो सबसे लास्ट में आ रहा है एग्जाम्पल डी बी, इसको एक्सपेंड करो और यहाँ पे टेबल्स, ठीक है, अभी तक कोई टेबल्स नहीं है, हमने एक टेबल ऐड करना है, ठीक है। राइट क्लिक करो इसके ऊपर और न्यू टेबल पे आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फॉर एग्जांपल जो मैं टेबल बना रहा हूँ ना वो एम्प्लॉय से रिलेटेड होगा, ठीक है, मतलब जिसमें मैं एम्प्लॉय का आईडी, ठीक है, नेम, डेजिग्नेशन और इसके साथ साथ इमेज, सही है, जस्ट चार चीजें रखते हैं। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, आईडी हम दे देते हैं, ठीक है, और आईडी की डेटा टाइप होगी इंटीजर, ठीक है। अब यहाँ पे आके इसको मुझे प्राइमरी की भी बनाना है और आइडेंटिटी भी बनाना है, मतलब ऑटो इंक्रीमेंट। तो यहाँ पे आओ, राइट क्लिक करके इसको सेट प्राइमरी की, और अब इसी के नीचे प्रॉपर्टीज आ रही हैं, तो यहाँ पे आ जाओ और आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन, ठीक है, इसको एक्सपेंड करो और यहाँ पे देखो is identity अभी नो हुआ हुआ है, यहाँ पे आओ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करो और इसको येस कर दो, ठीक है। तो ये अब ऑटो इंक्रीमेंट बन गया। फिर इसके बाद मैं लेता हूँ नेम, एम्प्लॉय का नेम, और उसको हम डेटा टाइप दे देते हैं वॉरचार फिफ्टी, ठीक है। और फिर यहाँ पे आते हैं, मैं दे देता हूँ इसको डेजिग्नेशन, ठीक है, और इसको भी मैं कह देता हूँ वॉरचार फिफ्टी, ठीक है। इन दोनों के ऊपर से हम इसको not null कर देते हैं और यहाँ पे अब आएगा इमेज के लिए, ठीक है। तो <clears throat> मैं चौथे कॉलम का नाम रखता हूँ इमेज पाथ, ठीक है, और इसकी डेटा टाइप हम रख देते हैं वॉरचार मैक्स, ठीक है, मतलब जितनी भी मैक्सिमम हो सकती है, सही है। तो मतलब देखो ये जो मैं डेटाबेस बना रहा हूँ, ठीक है, टेबल बना रहा हूँ, इसके अंदर इमेज का पाथ आएगा, ये जो चौथा कॉलम है, ठीक है। लेकिन जो एक्चुअल इमेज है वो हमारी एप्लीकेशन के अंदर एक फोल्डर में सेव होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आते हैं, इसको मैं यहाँ पे सेव टेबल पे क्लिक करो <clears throat> और इस टेबल का नाम मैं रख देता हूँ एम्प्लॉय, ठीक है, ओके करते हैं। तो ये टेबल हमारे डेटाबेस के अंदर क्रिएट हो जाएगा। मैं यहाँ पे आता हूँ, टेबल्स का फोल्डर हम रिफ्रेश करते हैं, <clears throat> ठीक है, तो देखो आ गया, ठीक है। इसको अभी आप राइट क्लिक करके सिलेक्ट करो तो इसके अंदर अभी कोई भी डेटा मौजूद नहीं है। डेटा हम सेंड करेंगे अपनी एप्लीकेशन में से, सही। तो देखो आईडी, नेम, डेजिग्नेशन और इमेज का पाथ, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे हम अपनी एप्लीकेशन में एंटिटी फ्रेमवर्क इंस्टॉल कर लिया था हमने, ठीक है। अब मॉडल्स के अंदर मैं एंटिटी डेटा मॉडल को ऐड करता हूँ, ठीक है। तो राइट क्लिक करते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं और ऐड पे आ जाओ। ऐड में जाने के बाद न्यू आइटम, ठीक है, न्यू आइटम में आप आ जाओ डेटा की कैटेगरी में, visual C sharp data category, और यहाँ पे आपको मिलेगा entity A D O dot net entity data model, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, इसका हम नाम रखते हैं एम्प्लॉय डीबी मॉडल, ठीक है, इस मॉडल का नाम रखते हैं एम्प्लॉय डीबी मॉडल। इसको ऐड करवाते हैं, <clears throat> सही, तो देखो हमसे पूछ रहा है, क्योंकि एंटिटी डेटा डेटा मॉडल क्यों हम यूज करते हैं कि जब हमें डेटाबेस के टेबल से रिलेटेड मॉडल क्लास बनानी हो तो हम ये यूज करते हैं। और इसका पहला ऑप्शन होता है E F designer from database, क्योंकि डेटाबेस से मुझे अपनी मॉडल क्लास डिजाइन करनी है, इसलिए मैं ये पहला ऑप्शन चूज करता हूँ। यहाँ पे जाते हैं, नेक्स्ट करते हैं। अब इसको, अब जो हमने डेटाबेस बनाया उसके साथ कनेक्शन क्रिएट करना है। अभी ये कोई दूसरा डेटाबेस के साथ कनेक्शन हुआ हुआ है, हम न्यू कनेक्शन पे जाते हैं। सही है, अब server name S Q L server management studio पे आ जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे आओ, कनेक्ट ऑब्जेक्ट एक्सप्लोर पे क्लिक करो, ये सर्वर नेम आ रहा है मेरा। ठीक है, इसको इसको कॉपी करो और कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे सर्वर नेम में पेस्ट कर देते हैं और नीचे डेटाबेसेस लोड हो जाएंगे हमारे। इस ड्रॉप डाउन को एक्सपेंड करो <clears throat> और यहाँ पे हमारे उसका नाम था एग्जाम्पल डी बी। ठीक है, तो देखो ये वाला है एग्जाम्पल डी बी। ठीक है, इसको सेलेक्ट करेंगे और अब यहाँ पे जाके मैं ओके पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, तो इस डेटाबेस से कनेक्शन हमारा क्रिएट हो जाएगा। सही है, ये कनेक्शन क्रिएट हो गया। और अब देखो जो कनेक्शन स्ट्रिंग है वो उसका नाम क्या रखा हुआ है, एग्जाम्पल डी बी एंटिटीज, मतलब कनेक्शन स्ट्रिंग भी इसी नाम से और जो हमारी डेटा कंटेक्स्ट की क्लास होगी, ठीक है, उसका नाम भी यही होगा। ठीक है, ये बात याद रखना। अब नेक्स्ट करते हैं। ठीक है, अब देखो ये टेबल्स आ रहा है, इसको एक्सपेंड करो, डेटाबेस ऑब्जेक्ट्स को एक्सपेंड करो। हमने कौन से टेबल से रिलेटेड मॉडल क्लास बनानी है, एम्प्लॉय। ठीक है, तो इसको चेक लगाओ और यहाँ पे आके आप फिनिश कर दो। ठीक है, तो एम्प्लॉय से रिलेटेड क्या हो जाएगा, हमें मॉडल क्लास A D O dot net का जो एंटिटी डेटा मॉडल है ये क्रिएट करके देगा। ठीक है, यहाँ पे आते हैं, इसको ओके करते हैं। ठीक है, एक दफा फिर ओके कर लेते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे उसने डायग्राम दिखा दी। ठीक है, क्योंकि जो मॉडल क्लासेस इसने बनाई है एंटिटी डेटा मॉडल ने, वो इसी टेबल में से बनाई है। तो यहाँ पे आते हैं, ठीक है, मॉडल्स के फोल्डर के अंदर ही जो हमने बनाया था एम्प्लॉय डी बी मॉडल, ठीक है, इसने क्या किया, एक हमें क्लास बना के दी एम्प्लॉय डॉट सी एस एस। इसके ऊपर डबल क्लिक करो तो इसके अंदर वही प्रॉपर्टीज हमारे पास आ जाएंगी जो हमने टेबल में बनाए थे कॉलम्स जिनके। ठीक है, और फिर यहाँ पे देखो एक कंटेक्स्ट फाइल होती है। ठीक है, यहाँ पे आओ, ये इसके ऊपर डबल क्लिक करो। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, ठीक है, ये कंटेक्स्ट फाइल वही होती है जिसके अंदर डी बी सेट होता है। ठीक है, डी बी सेट का ऑब्जेक्ट होता है एम्प्लॉइज, मतलब ये जो डी बी सेट का ऑब्जेक्ट है ना एम्प्लॉइज, इसी के अंदर हम सारा डेटा इंसर्ट करते हैं, यहीं से हम सर्चिंग करते हैं, यहीं से डेटा डिलीट करते हैं और सारी चीजें। ठीक है, मतलब जितने भी CRUD CRUD operations होते हैं ना, इंसर्ट, अपडेट, डिलीट या फिर सर्चिंग, ठीक है, जो वेयर हम यूज करते हैं वो सारा इसके ऑब्जेक्ट के ऊपर यूज करते हैं। ठीक है, तो ये जो क्लास है, ठीक है, इस क्लास का क्या नाम है, एग्जाम्पल डी बी एंटिटीज, इसका ऑब्जेक्ट बनाना लाजमी है क्योंकि इसी के अंदर हमारा ये डी बी सेट है जिसको हम एक्सेस करना है। ठीक है, अब यहाँ पे आते हैं, हम अब क्रिएट करते हैं एक कंट्रोलर। ठीक है, तो यहाँ पे आता हूँ कंट्रोलर्स के फोल्डर में, इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं। ठीक है, ऐड में जाते हैं और कंट्रोलर।
ठीक है। और यहाँ पे आ जाते हैं mvc five controller को सिलेक्ट करते हैं, एम्प्टी, ठीक है। और यहाँ पे आके इस कंट्रोलर का नाम रखता हूं मैं होम, ठीक है, विद एच कैपिटल, और यहाँ पे आके इसको ऐड करते हैं, ठीक है। तो देखो ये होम कंट्रोलर क्रिएट हो गया और उसका एक डिफॉल्ट एक्शन मेथड आ गया, ठीक है, इंडेक्स। तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे वो जो हमारी क्लास थी, कौन सी, डेटा कंटेक्स्ट की क्लास, उसका ऑब्जेक्ट बनाना है, ठीक है। तो उसका नाम था हमारे पास, हम नाम देख लेते हैं, ठीक है, ये कंटेक्स्ट क्लास है ना, इसका नाम देख लो, इसका नाम है एग्जाम्पल डी टी एंटिटीज, ठीक है, एग्जाम्पल डी बी एंटिटीज। इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे आता हूँ, इसका मुझे ऑब्जेक्ट बनाना है इस क्लास का, तो इसके लिए मुझे एक नेम स्पेस ऐड करवाना है, क्योंकि ये अभी मॉडल क्लास के अंदर है ना, मॉडल फोल्डर के अंदर है, तो उसके लिए मुझे नेम स्पेस चाहिए। तो यहाँ पे आप माउस लेके जाओ, नीचे हिंट दिखा रहा होगा, इस पे क्लिक करो, ठीक है। और देखो पहला using CRUD app with images in M V C, हमारे प्रोजेक्ट का नाम है, फिर डॉट मॉडल्स, इसी मॉडल्स फोल्डर के अंदर कौन सी क्लास है, ये context class example D B entities, इसके ऊपर क्लिक करो तो नेम स्पेस हमारे पास ये ऊपर ऐड हो जाएगा, ठीक है। और अब इसका मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूं, इसका नाम रखता हूं डी बी, ठीक है, इसका ऑब्जेक्ट बना लिया। अब मैं क्या करता हूं, अपने इंडेक्स के मेथड पे आता हूं, ठीक है, और यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूं, इसका नाम रखता हूं डेटा, और यहाँ पे कहता हूं ये जो डी बी है, ठीक है, ये डी बी डेटा कंटेक्स्ट की क्लास है, इसके अंदर क्या मौजूद है, डी बी सेट, ठीक है, और डी बी सेट के पास सारा डेटा स्टोर होता है, याद रखना, ठीक है। तो मैं कह रहा हूँ डी बी ये जो है हमारे पास ऑब्जेक्ट, इसके अंदर जो डी बी सेट है एम्प्लॉइज के नाम से, उसके अंदर जितना भी डेटा है उसको टू लिस्ट में कन्वर्ट करो और किसको पास कर दो, डेटा को पास कर दो, और यही डेटा मैं अपने व्यू में क्या करवा लूंगा, रिटर्न करवा लूंगा, ठीक है। मतलब मुझे फर्स्ट टाइम जब मेरा पेज लोड होगा तो टेबल की फॉर्म में डेटा डिस्प्ले होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> लेकिन एक पॉइंट है हमारे पास, ये जो एम्प्लॉइज का टेबल है, मतलब ये जो डी बी सेट है ये तो खाली है ना, इसके अंदर भी कोई रो मौजूद नहीं है, ठीक है। तो मतलब जब मैं इसका व्यू क्रिएट करूंगा तो उसमें हमें अभी कुछ भी नजर नहीं आएगा, रोज नजर नहीं आएंगी। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, इस इंडेक्स का व्यू क्रिएट करते हैं, तो इसके ऊपर राइट क्लिक करो। <clears throat> अच्छा, व्यू क्रिएट करने से पहले मैंने क्या बताया था, जब भी हम एंटिटी डेटा मॉडल ऐड करते हैं तो मॉडल क्लास बनती है, तो एक दफा रीबिल्ड लाजमी करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ बिल्ड में, और बिल्ड में आने के बाद आप यहाँ पे रीबिल्ड सॉल्यूशन, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करो, ठीक है। देखो रीबिल्ड ऑल सक्सीडेड हो गया, ठीक है। अब आते हैं, अब इसका हम व्यू क्रिएट करते हैं इंडेक्स का, राइट क्लिक करो, ठीक है, ऐड व्यू में आ जाओ, ठीक है। तो देखो इंडेक्स का व्यू का नाम हम इंडेक्स ही रहने देते हैं। और अब टेम्पलेट, टेम्पलेट मुझे कौन सी चूज करनी है, लिस्ट, क्योंकि जो मैं डेटा सेंड कर रहा हूं, जो व्यू को रिटर्न करवा रहा हूं, वो किस टाइप का है, लिस्ट में है ना। तो लिस्ट टेम्पलेट मतलब वो एक टेम्पलेट होती है जो लिस्ट में डेटा शो करवाती है टेबल्स की फॉर्म में। तो यहाँ मॉडल क्लास आते हैं, मॉडल क्लास कौन सी हमारी, एम्प्लॉय, इसको सिलेक्ट करो। और डेटा कंटेक्स्ट क्लास कौन सी हमारी, ये एग्जाम्पल डीबी एंटिटी, ठीक है। और यहाँ पे आके अब इसको ऐड पे क्लिक कर दो, ठीक है, ये हमारे पास क्रिएट हो गया, सही है। अच्छा अभी एक चीज नोट करो, यहाँ अगर होम कंट्रोलर में आप आओ, ठीक है, यहाँ पे देखो जो मैं डेटा भेज रहा हूँ वो किस फॉर्म में भेज रहा हूँ, लिस्ट, ठीक है। मतलब लिस्ट में कन्वर्ट करके मैं पहले डेटा के पास भेज रहा हूँ और यही डेटा मेरे व्यू को रिटर्न हो रहा है। कौन से व्यू को, इंडेक्स के, ये जो मैंने अभी व्यू बनाया जिसका नाम क्या है, index dot C S H T M L, ठीक है। तो अब एक चीज नोट करो, ये जो लाइन हम टॉप पे लिखते हैं, ठीक है, ये एरर अभी ऐसे ही आ रहा है, ये चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो जब मैंने डेटा अपने इंडेक्स एक्शन मेथड से लिस्ट में कन्वर्ट करके भेजा है ना, ठीक है, मतलब ये जो डेटा है मैंने अपने व्यू को पास किया है लिस्ट की फॉर्म में। तो आप यहाँ पे एक चीज नोट करो, यहाँ पे हमारे पास ये आई इन्यूमरेबल आ रहा है। अब ये देखो इस लाइन का मकसद क्या है, ये जो लाइन टॉप पे लिखी है ना, इसका मकसद ये है कि हमारे जो मॉडल है उसको व्यू के साथ बाइंड करवाना, मतलब स्ट्रांगली टाइप्ड व्यू क्रिएट करना, सही है। तो यहाँ पे आप देखो ये जो आई इन्यूमरेबल लगा हुआ है, ये हमने क्यों लगाया है, क्योंकि हमारे पास जो डेटा आ रहा है वो किस फॉर्म में आ रहा है, लिस्ट की फॉर्म में आ रहा है। और आई इन्यूमरेबल क्या करता है कि जो डेटा हमारे पास लिस्ट की फॉर्म में आता है उसे एक लिस्ट की कलेक्शन के अंदर स्टोर करता है, ठीक है। मतलब ये जो आई इन्यूमरेबल है ये लिस्ट मतलब जो डेटा लिस्ट में आ रहा है उसको कैच करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, आई इन्यूमरेबल यूज करते हैं, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको रन करता हूँ तो आप रिजल्ट देखना, ठीक है। यहाँ पे रिजल्ट देखो, देखो क्योंकि हमारे डेटाबेस के अंदर अभी कोई भी डेटा नहीं है टेबल के अंदर, तो तभी जो टू लिस्ट में हमारे पास डेटा आ रहा है, ठीक है, वो सिर्फ कॉलम्स ही आ रहे हैं, डेटा इसके अंदर कोई भी नहीं आ रहा, ठीक है। तो अब हमें हमने क्या करना है, इसके अंदर डेटा इंसर्ट करना है। तो देखो क्रिएट न्यू का लिंक आ रहा है, ठीक है, मतलब जब हम लिस्ट टेम्पलेट में क्रिएट करते हैं तो ये हमें लिंक भी देता है, हेडिंग्स भी देता है, और जो रोज के लिए एक फॉर ईच लूप होता है वो भी हमें बना के देता है ये लिस्ट टेम्पलेट। तो अब मैं आता हूँ क्रिएट न्यू पे क्लिक करूंगा तो मैं कहाँ पे जाना जाना चाहूंगा, क्रिएट के टेम्पलेट में, जहां पे मैं डेटा इंसर्ट कर सकूं। क्रिएट का मतलब इंसर्ट। तो देखो अभी अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूं तो क्रिएट का कोई व्यू नहीं है, तो यहाँ पे एरर आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो ये कौन से इंडेक्स एक्शन मेथड के पास जा रहा है, क्रिएट। तो ये अब हम बनाएंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, इसको स्टॉप करते हैं, ठीक है, अब अपने होम कंट्रोलर में आ जाते हैं, सही है। और ये जिस तरह इंडेक्स एक्शन मेथड है इसी तरह का मैं एक दूसरा एक्शन मेथड बनाता हूं जिसका मैं नाम रखूंगा क्रिएट, क्योंकि इसी के पास आ रहा था, ठीक है। और यहाँ पे ये डेटा मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, सही है। और अब इस क्रिएट मतलब मुझे एक क्रिएट टेम्पलेट चाहिए, ठीक है, मतलब ऐसी एक टेम्पलेट चाहिए जिसमें टेक्स्ट बॉक्सेस हो और उसके थ्रू मैं डेटा इंसर्ट कर सकूं। तो क्रिएट पे आके राइट क्लिक करो और ऐड व्यू में आ जाओ, ठीक है। और अब टेम्पलेट में हम चूज करेंगे क्रिएट, ठीक है। और मॉडल क्लास किसके लिए, मतलब वो जो फील्ड जनरेट करेगा वो कौन सी क्लास को देखते हुए करेगा, हमारे पास एम्प्लॉय, ठीक है। एम्प्लॉय के अंदर चार है ना, आईडी तो ऑटो इंक्रीमेंट है, प्राइमरी की है, तो उसको छोड़ के कितनी फील्ड जनरेट करेगा, नेम के लिए, डेजिग्नेशन के लिए और इमेज के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, इसको मैं ऐड करता हूँ, ठीक है। अब देखो ये आ गया, सही है। तो अभी अगर ये वाला फॉर्म मैं आपको यहां तक रन करके दिखाऊं, मतलब ये जो हमारा पेज है इसको मैं यहाँ पे अगर आपको रन करके दिखाऊं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये आ गया। अब मैं क्रिएट के लिंक के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये हमें कहाँ ले जाएगा, क्रिएट वाले व्यू पे ले जाएगा। तो देखो क्या क्या आ रहा है, नेम, डेजिग्नेशन, इमेज पाथ, ठीक है। लेकिन अभी देखो एक मसला है, यहाँ पे देखो जो हमने अपने टेबल का नाम रखा था, मतलब जो प्रॉपर्टीज का नाम रखा था वही हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। एक तो ये चेंज करना है, मतलब मुझे यहाँ पे एम्प्लॉय नेम चाहिए, सिर्फ नेम नहीं, एम्प्लॉय डेजिग्नेशन चाहिए, सिर्फ डेजिग्नेशन नहीं, और इमेज पाथ की जगह यहाँ आना चाहिए एम्प्लॉय इमेज, सही है। और एक और चीज ये चाहिए और वैलिडेशन चाहिए, मतलब अगर मैं क्रिएट पे क्लिक करूं, मतलब बगैर कुछ एम्प्टी किए, तो उसके रिक्वायर्ड फील्ड वैलिडेटर होने चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पे इमेज पाथ जो है, ठीक है, यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स नहीं चाहिए, बल्कि यहाँ क्या चाहिए, फाइल अपलोड का वो जो कंट्रोल होता है, ठीक है, जिसमें हम ब्राउज कर सकते हैं, वो मुझे चाहिए। तो ये काम करने हैं हमने, ठीक है। तो यहाँ पे आता हूँ मैं, इसको स्टॉप करता हूँ। सबसे पहले जो नाम मुझे डिस्प्ले करवाना है मैं वो चूज करता हूँ। तो मैं अपनी ये एम्प्लॉय सी एस क्लास के अंदर आता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखो आईडी का तो कॉलम है ही नहीं क्योंकि वो ऑटो इंक्रीमेंट है, मतलब टेक्स्ट बॉक्स नहीं है। यहाँ पे आते हैं नेम में, ठीक है। नेम का डिस्प्ले नेम क्या मुझे करवाना है, तो उसके लिए हम एक डेटा एनोटेशन यूज करते हैं डिस्प्ले नेम, और ये हमारे पास एक पैकेज के अंदर है, उस पैकेज का नाम होता है कंपोनेंट मॉडल, ठीक है। और नाम क्या डिस्प्ले करवाना है मुझे, मैंने अभी बताया एम्प्लॉय नेम, सही है। फिर इसी को मैं कॉपी करता हूं और अब डेजिग्नेशन के ऊपर मैं यहाँ पे रख देता हूं और यहाँ पे मैं कहता हूं एम्प्लॉय डेजिग्नेशन, मतलब मुझे ये नाम शो करवाना है। फिर इमेज पाथ, इमेज पाथ में आके यहाँ पे मैं सेव करता हूँ और यहाँ पे मैं कह दूंगा एम्प्लॉय इमेज, ठीक है।
सही है। और फिर मतलब ये जो मेरे पास है नेम डेजिग्नेशन, ये आ, मतलब एम्प्टी नहीं छोड़ सकता यूजर, ठीक है। तो मैं इसके साथ एक और डेटा एनोटेशन होती है जिसको हम कहते हैं रिक्वायर्ड, ठीक है। और इसके लिए भी मुझे एक नेम स्पेस ऐड करवाना है, ठीक है, जिसका नाम है component model dot data annotations, ठीक है। यहाँ पे आके ब्रैकेट ऑन करो और इसका एक इसके अंदर होता है attribute error message. Error message क्या शो हो, नेम is required, ठीक है, सही है। और इसी तरह का मैसेज मेरे पास कहाँ पे शो हो, ये जो डेजिग्नेशन है इसके लिए, ठीक है। यहाँ पे मैं कह देता हूं डेजिग्नेशन is required, सही है। अच्छा, अब ये जो रिक्वायर्ड है ये मैं यहाँ पे नहीं दे रहा इमेज पाथ में, क्योंकि इमेज पाथ के लिए हम कौन सा कंट्रोल यूज करेंगे, वो फाइल अपलोड वाला। तो उसके अंदर मतलब फाइल अपलोड हम लेते कैसे हैं, इनपुट टाइप से, इनपुट का जो मेथड है एच टी एम एल का उसके थ्रू, ठीक है, जो टैग है इनपुट का, उसके अंदर मैं एट्रीब्यूट यूज करूंगा रिक्वायर्ड का, ताकि वो उसको एम्प्टी ना छोड़ सके, ठीक है। तो ये चीजें मैंने यहाँ पे दे दी। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, ठीक है, अपने क्रिएट के इस पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास एडिटर फॉर है ये डेजिग्नेशन के लिए है, ठीक है। इससे ऊपर देखो हमारे पास ये जो टेक्स्ट बॉक्स है ये किसके लिए, नेम के लिए है, ठीक है। मतलब एडिटर फॉर एक तरह से टेक्स्ट बॉक्स होता है, सही है। यहाँ पे अब देखो इमेज पाथ, अब इमेज पाथ के लिए भी एडिटर फॉर है, मतलब टेक्स्ट बॉक्स है। तो मुझे टेक्स्ट बॉक्स नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, वो चूज फाइल वाला कंट्रोल। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, इन दोनों को रिमूव करता हूँ, ठीक है। अच्छा, एक बात बताता जाऊं, ये जो हमारे पास डेजिग्नेशन और नेम के नीचे वैलिडेशन मैसेज फॉर है, इनका क्या काम क्या है कि वो जो रिक्वायर्ड में हमने एरर मैसेज शो करवाए ना, ठीक है, वो ये डिस्प्ले करवाएंगे, कौन, वैलिडेशन मैसेज फॉर, ठीक है। अब यहाँ पे आता हूं, मैं यूज करता हूं एक इनपुट का टैग, ठीक है, सही है, और इसमें मैं टाइप दूंगा फाइल, ठीक है, क्योंकि फाइल इमेज हमारे पास क्या होती है, एक फाइल होती है, ठीक है। फिर इस कंट्रोल का नाम, मतलब जिस नाम से मैं इसको गेट करूंगा उसका नाम मैं रखता हूं इमेज फाइल, और इसको एम्प्टी नहीं छोड़ सकता तो मैं यहाँ पे क्या लगा दूंगा, रिक्वायर्ड, ठीक है। अब देखो ये यहाँ पे ये जो हमारे पास इनपुट टाइप है फाइल, इसके अंदर मैं इमेज दूंगा, तो वो जो इमेज मैं दूंगा और जब मैं अपने बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, मतलब जब सबमिट पे क्लिक करूंगा, तब वो ये इसका जो डेटा इमेज, वो इमेज जाएगी किसके पास, ठीक है। अब ये एक चीज नोट करना, मैं यहां से नेम कॉपी करता हूं, मैं आ जाता हूं दोबारा अपनी जो एम्प्लॉय की क्लास है यहाँ पे, ठीक है।
अब देखो आईडी, नेम, हमारे पास ये जो डेजिग्नेशन है और इमेज पाथ, इसके साथ साथ मैं एक और प्रॉपर्टी बनाता हूं, ठीक है। और उस प्रॉपर्टी को रिटर्न टाइप देने से पहले मैं एक यहाँ पे नेम स्पेस ऐड करता हूं। उस नेम स्पेस का नाम है सिस्टम डॉट वेब, सही है। और अब नीचे आते हैं, ये जो प्रॉपर्टी है इसकी मैं रिटर्न टाइप यहाँ पे रखूंगा H T T P posted file base, ठीक है। और इसका नाम, मतलब इस प्रॉपर्टी का नाम मैं वही रखूंगा जो मैंने अपने फाइल कंट्रोल जो था इमेज कंट्रोल, उसमें जो नेम में नाम रखा है ना, वही मैं इस प्रॉपर्टी का नाम रख रहा हूं, ठीक है। ये देखो क्रिएट में जो मैंने बनाया है इनपुट टाइप फाइल, इसका नेम क्या है, इमेज फाइल, और यही नाम मैं किसका रख रहा हूं, हमारे पास ये जो प्रॉपर्टी है। क्यों, उसकी वजह, क्योंकि जब मैं इमेज अपलोड करूंगा तो उस फाइल को हैंडल मतलब रिसीव कौन करेगी, ये वाली प्रॉपर्टी रिसीव करेगी। और इसी प्रॉपर्टी के थ्रू डेटा मैं स्टोर कहां पे करवाऊंगा, अपने images के फोल्डर के अंदर। क्योंकि देखो दो चीजें हैं, ये जो इमेज पाथ है इसके अंदर तो हमारे पास इमेज का पाथ स्टोर होगा, लेकिन ये जो मैंने प्रॉपर्टी बनाई है इसमें वो एक्चुअल इमेज स्टोर होगी, और वो मैं स्टोर कहां पे करवाऊंगा, अपने images के फोल्डर के अंदर जो मेरी एप्लीकेशन में होगा, ठीक है। वो अभी हमने बनाया नहीं है तो वो मैं अब बना लेता हूँ, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं, ठीक है, ऐड पे जाते हैं और न्यू फोल्डर, ठीक है। अपनी एप्लीकेशन के अंदर ही फोल्डर बना रहा हूँ और इसका नाम मैं क्या रख देता हूँ, images. मतलब जब मैं सेव करूंगा, मतलब जब इंसर्ट करूंगा तो एक्चुअल इमेज इस फोल्डर में जाएगी, उसका पाथ कहां पे जाएगा, डेटाबेस में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, सही है, यहां तक काम कर लिया। अब मैं अगर क्रिएट के ऊपर जाऊं, देखो यहाँ पे अगर आप देखो इसके टॉप पे आ जाओ, यहाँ पे देखो बिगिन फॉर्म, मतलब जब मैं सबमिट करूंगा तो वो फॉर्म किस एक्शन मेथड के पास जाए ये मैंने अभी नहीं बताया, ठीक है, ये मैं बताऊंगा इसके अंदर। तो देखो जब मैं सबमिट करूंगा तो वो कौन से एक्शन मेथड के पास जाएगा, क्रिएट, ठीक है, जो अभी हम बनाएंगे, ठीक है, जो पोस्ट पे चलेगा, सही है। फिर कंट्रोलर का क्या नाम है, होम, मतलब जो क्रिएट हम बनाएंगे वो इसी के अंदर होगा, ठीक है। फिर मेथड फॉर्म, मतलब हमारे पास जो फॉर्म मेथड है किस टाइप का हो, गेट हो या पोस्ट हो, मतलब मैं यहाँ पे कहता हूँ पोस्ट हो, जब मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा तब। फिर अब एक चौथा टाइप आता है, हमने जब इमेज अपलोडिंग और रिट्रीविंग हमने जब पढ़ा था तब मैंने बताया था कि अगर आपके फॉर्म के अंदर ये वाला कंट्रोल है, कौन सा, जो चूज फाइल वाला था, ठीक है, जो हमने ये इनपुट टाइप के थ्रू यहाँ पे लिया था, ये वाला, अगर ये वाला कंट्रोल आपके फॉर्म के अंदर मौजूद है तो आप फॉर्म की स्टार्टिंग में यहाँ पे इंक्रिप्शन टाइप देते हो, ठीक है। किस तरह से, देखो मैं यहाँ पे न्यू करता हूँ और ब्रैकेट ओपन करता हूँ और यहाँ पे इंक टाइप, ये एक लाइन लिख रहा हूं मैं, इंक टाइप, और इसके अंदर मैं यहाँ पे इसको कहता हूं multi part form data, ठीक है, सही है। ये लाइन हम क्यों लिखते हैं, जब हमारे ये जो फॉर्म है इसके अंदर जब कोई फाइल अपलोड कंट्रोल यूज होता है, अब वो फाइल चाहे हमारे पास इमेज हो या कोई वर्ड की फाइल हो, तो ये लाइन लाजमी ऐड करनी है, ठीक है, क्योंकि ये लाइन उसको बताती है कि इसके अंदर हमारे पास क्या है, आ, मतलब एक फाइल अपलोड का कंट्रोल है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको रन करता हूँ तो आप रिजल्ट देखो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे आते हैं क्रिएट न्यू के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो हम अपने क्रिएट वाले में आ जाएंगे। अब देखो डिस्प्ले नेम में जो मैंने नेम सेट किए थे वही नाम आ रहे हैं, employee name, employee designation, employee image. और यहाँ पे जो आ, मतलब टेक्स्ट बॉक्स की जगह हमने ये इनपुट टाइप दिया था फाइल, ठीक है, वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, मैंने रिक्वायर्ड फील्ड भी लगाई थी, मतलब जो रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट था डेटा एनोटेशन वो भी लगाई हुई है, लेकिन अगर मैं अभी यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो ये आ रहा है, और अगर इन दोनों को मैं वैल्यूज दे दूं यहाँ पे, ठीक है, सही है, यहाँ पे कोई भी वैल्यूज दे दूं और अब क्रिएट पे क्लिक करूं, क्योंकि इसके ऊपर ब्राउज का ही जो था इनपुट टाइप इसके ऊपर रिक्वायर्ड लगाया हुआ था ना, तो अगर मैं अभी क्रिएट करूं तो देखो इसके ऊपर हाईलाइट हो रहा है, मतलब बता रहा है कि ये भी आपने लाजमी देनी है, ठीक है। तो जब मैं ये डेटा दे दूंगा और जब मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो क्रिएट का जो इंडेक्स एक्शन मेथड है वो कौन सा वाला चलेगा, H T T P post वाला चलेगा। मतलब जब मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो पोस्ट रिक्वेस्ट जाएगी, ठीक है। फॉर्म सबमिट पे हमने वो दिया था ना फॉर्म मेथड डॉट पोस्ट, ठीक है, तो वो कौन सा एक्शन मेथड हैंडल करेगा, ठीक है। तो अब वो वाला एक्शन मेथड मैं बनाऊंगा। तो यहाँ पे आते हैं, मैं इसको स्टॉप करता हूं, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, सही है, जो हमारा क्रिएट है, ठीक है, सही है, एक मैं H T T P post का वर्जन बना रहा हूं, ठीक है, कौन से एक्शन मेथड का, क्रिएट एक्शन मेथड का, ठीक है, सही है। और यहाँ पे आके हमारी क्लास, उसका नाम क्या था, एम्प्लॉय, ठीक है, मतलब जो मॉडल क्लास थी उसका नाम क्या था, एम्प्लॉय, ठीक है। और इसका मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूं जिसका नाम क्या रखता हूं, ई। इसका मतलब जब मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो वो जो फॉर्म का सारा डेटा है वो किस ऑब्जेक्ट के पास आएगा, एम्प्लॉय के ई के ऑब्जेक्ट के पास आएगा, ठीक है, याद रखना, सही है। और अब यहाँ पे मैं कहता हूं इफ की कंडीशन लगाता हूं, ठीक है, और इफ में मैं क्या कह रहा हूं कि अगर हमारी मॉडल स्टेट, ठीक है, वैलिड है तो वो बराबर होगी ट्रू के। इसका मतलब अगर फॉर्म में कोई एरर नहीं है, मतलब जब मैंने पोस्ट किया फॉर्म में कोई एरर नहीं है, ठीक है, तो मॉडल स्टेट की is valid property किसके बराबर होगी, ट्रू के बराबर होगी। अगर कोई एरर होगा तो वो किसके बराबर होगी, फॉल्स के बराबर होगी। तो यहां पे आके अब मैं कहता हूं, ठीक है, देखो यहाँ पे आके अब मैं एक काम करता हूँ, कुछ वेरिएबल्स बनाता हूँ, ठीक है। एक वेरिएबल बना रहा हूं मैं, इसका नाम रख रहा हूँ फाइल नेम, ठीक है। और यहाँ पे एक हमारे पास क्लास होती है पाथ, ठीक है, उस क्लास के लिए मुझे नेम स्पेस चाहिए, तो नीचे यहाँ पे आओ सिस्टम डॉट I ओ, ठीक है। इसका एक मेथड है जिसका नाम है गेट नेम विदाउट एक्सटेंशन, मतलब जो इमेज फाइल है, सही है, मतलब इमेज फाइल को मुझे गेट करना है, उसका नाम गेट करना है, तो हमारे पास पाथ क्लास का एक मेथड है get file name without extension, मतलब इमेज की एक्सटेंशन नहीं आएगी, सिर्फ क्या आएगा, उसका नाम। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे देखो जो इमेज आ रही है वो किसके पास आ रही है, मतलब जो सारा डेटा है वो इस ई के पास आ रहा है। तो मैं कह रहा हूं इस ई के पास जो भी इमेज फाइल आई है, ठीक है, उसका फाइल नेम, ठीक है, उसका फाइल नेम आप स्टोर कहां पे करवा दो, फाइल नेम के वेरिएबल के अंदर, ठीक है। फिर यहां पे आते हैं, इसी लाइन को मैं पेस्ट करता हूं यहाँ पे, और अब एक वेरिएबल बनाता हूं जिसका नाम रखता हूं एक्सटेंशन, ठीक है, क्योंकि एक्सटेंशन भी मुझे गेट करनी है, सही है। और एक्सटेंशन के लिए मैं यहाँ पे मेथड यूज करूंगा, पाथ क्लास का मैं मेथड यूज करूंगा गेट एक्सटेंशन, सही है, और इसके अंदर यही मैं दूंगा, मतलब आई इमेज फाइल क्या है, वो प्रॉपर्टी है जिसके अंदर इमेज आ रही है, सही है, जो कि H T T P posted base file था, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूं, वहां से मैं फाइल नेम ले रहा हूं और उस फाइल नेम की सिर्फ एक्सटेंशन गेट करके मैं कहां स्टोर करवा रहा हूं, इस एक्सटेंशन के वेरिएबल में, ठीक है। फिर इसके बाद अब मैं यहाँ पे आता हूं, उसी क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाता हूं। कौन सी class, H T T P posted file base. इसके मैं ऑब्जेक्ट का नाम रखता हूं पोस्टेड फाइल, ठीक है। इसका मतलब कि जो भी फाइल पोस्ट होगी, मतलब जब मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा तो ये आ, मतलब जो क्लास है वो हमारी पोस्टेड फाइल को हैंडल करेगी, ठीक है। तो मैं उसको ऑब्जेक्ट बना रहा हूं और इसके अंदर मैं स्टोर क्या करवा रहा हूं, ये जो हमारे पास ई है, ठीक है, सही है, ई डॉट इमेज फाइल, सही है, मतलब जो इसके पास इमेज फाइल आई है वो मैं कहां पे स्टोर करवा रहा हूं, पोस्टेड फाइल के अंदर, ठीक है। और अब मैं एक वेरिएबल बनाता हूं जिसका नाम रखता हूं लेंथ, ठीक है, और इस लेंथ के अंदर मैं क्या कहता हूं कि जो पोस्टेड फाइल है, ठीक है, उसकी जो भी कंटेंट लेंथ है, अब मतलब इसका समझना, पोस्टेड फाइल के पास क्या आ गई हमारे पास इमेज जो हमने अपलोड करवाई है। अब इस पोस्टेड फाइल की जो लेंथ है, मतलब उसका साइज कितना है, वो बाइट्स में कन्वर्ट करके किसके पास स्टोर हो जाएगी, लेंथ के वेरिएबल में। मतलब इमेज का साइज बाइट्स में आएगा और वो स्टोर कहां हो जाएगा, इस लेंथ के वेरिएबल के अंदर, ठीक है।
ठीक है। तो अब आगे चलते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब मैं इफ की कंडीशन क्रिएट करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब देखो इफ की कंडीशन मैं क्यों क्रिएट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे जो हमारे पास एक्सटेंशन गेट की है, ठीक है, मतलब फॉर एग्जांपल उसने इमेज जे पी जी में भेजी है या पी एन जी में भेजी है, ठीक है, तो उसको मैं चेक करवाऊंगा। चेक क्यों करवाऊंगा, क्योंकि अब मैं अपनी मर्जी के एक्सटेंशन मतलब अपनी मर्जी के फॉर्मेट के मैं इंसर्ट करवाना चाहता हूँ, ठीक है, मतलब जो मेरी मर्जी के खिलाफ है वो फॉर्मेट मैं इंसर्ट नहीं करवाऊंगा। फॉर एग्जाम्पल मैं चाह रहा हूं कि जे पी जी, पी एन जी और जे पी ई जी के फॉर्मेट इंसर्ट कर सकता है वो, उसके अलावा अगर वो कोई फॉर्मेट इंसर्ट करता है तो एक्सेप्ट नहीं होगा, ठीक है, वैलिडेशन लगानी है, सही है। फिर लेंथ, लेंथ में मैंने इमेज का साइज गेट किया था ना, सही है, तो मुझे ये भी चेक करवाना है कि जो इमेज है, ठीक है, वो वन एम बी से बड़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, एक ये पॉइंट है। तो पहला मैं जो इफ शुरू कर रहा हूं वो एक्सटेंशन के लिए, ठीक है। तो ये जो एक्सटेंशन है, ठीक है, जिसके अंदर हमारी इमेज की एक्सटेंशन है, मैं उसको पहले कन्वर्ट करता हूं लोअर केस में, ठीक है, और फिर कहता हूं कि अगर वो बराबर है डॉट जे पी जी के, सही है, ठीक है, मतलब तीन फॉर्मेट्स में उसे अलाउ करूंगा, ठीक है। तो मैं यहां से कॉपी करता हूं और बीच में लगाता हूं और का ऑपरेटर, और उसके बाद मैं यहाँ पे कहता हूं जे पी ई जी, ये भी मैं अलाउ करना चाहता हूं, और फिर यहाँ पे और का सिंबल और उसके बाद पी एन जी, बस, ठीक है। मतलब मैं कंडीशन में क्या कह रहा हूं कि अगर इन तीनों में से कोई एक फॉर्मेट है, क्योंकि और में क्या होता है कि तीनों में से अगर कोई एक कंडीशन भी ट्रू होगी तो इफ का पार्ट चलेगा, सही है। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूं कि अगर तीनों में से कोई एक फॉर्मेट है तो ये इफ का पार्ट चले, वरना एल्स में, वरना एल्स में क्या हो, अब देखो एल्स में मैं एक वेरिएबल बनाता हूं टेम्प डेटा का, ठीक है, और यहाँ पे आके मैं इसको कहता हूं, इसका नाम मैं रखता हूं एक्सटेंशन है ना ये, ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसका नाम रखता हूं एक्सटेंशन मैसेज, सही है। और यहाँ पे मैं अलर्ट के अंदर, ठीक है, स्क्रिप्ट का जो अलर्ट है, ठीक है, उसके अंदर मैं यहाँ पे कहता हूं फॉर्मेट, ठीक है, फॉर्मेट not supported, सही है। और ये टेम्प डेटा ये मैं डिस्प्ले कहाँ पे करवाऊंगा, अपने इंडेक्स के व्यू पे, ठीक है, क्योंकि मैं रीडायरेक्ट कहाँ पे कर जाऊंगा इंसर्ट करवाने के बाद, इंडेक्स के व्यू पे, ठीक है। तो ये आ जाएगा फॉर्मेट not supported, ठीक है। फिर देखो अगर हमारे पास मतलब इन तीनों में से कोई आ, मतलब कोई चौथा कोई फॉर्मेट है तो एल्स का पार्ट चलेगा, लेकिन अगर इन तीनों में से कोई फॉर्मेट दिया है तो अब इस इफ के अंदर मैं एक और if open कर रहा हूं, ठीक है, और अब इसके अंदर मैं लेंथ चेक करवाऊंगा। लेंथ का मतलब इमेज का साइज कितना है वो चेक करवाऊंगा। तो मैं यहाँ पे कहता हूं कि अगर लेंथ कम है या बराबर है वन एम बी के, ठीक है, तो छह दफा मैं जीरो लगाता हूं, सही है। तो इसका मतलब देखो ये बाइट्स हैं, मतलब मैं चेक करवा रहा हूं कि लेंथ अगर हमारे पास कम है या बराबर है इसके, ठीक है। ये जो मैंने लिखा है ना ये बाइट्स में है, और इन बाइट्स को अगर आप कन्वर्ट करो एम बी में तो ये वन एम बी बनता है, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं अगर लेंथ कम है या बराबर है वन एम बी के तो इसके अंदर क्या काम हो, वरना एल्स में, मतलब एल्स का पार्ट कब चलेगा, जब हमारी लेंथ मतलब इमेज की लेंथ जब वन एम बी से बड़ी होगी तो एल्स का पार्ट चलेगा। और इसके अंदर अब मैं यहाँ पे कहता हूं, इसके अंदर टेम्प डेटा का नाम मैं रखता हूं साइज मैसेज, सही है। और यहां पे आके मैं कह देता हूं, ठीक है, मैसेज एरर मैसेज, अब मैं यहां पे कहता हूं image size should be less than one M B, सही है। ये मैसेज उसको पॉपअप में अलर्ट मैसेज में शो हो, ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर मतलब तीनों में से कोई एक फॉर्मेट दिया है उसने और अगर उसकी इमेज वन एम बी से कम है तो तब क्या हो। अब आप देखना, अब मैं यहाँ पे ये जो फाइल नेम है, ठीक है, ये जो हमने एक वेरिएबल बनाया था फाइल नेम, जिसके अंदर हमने इमेज की फाइल का सिर्फ नाम गेट करके स्टोर करवाया था, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूं, फाइल नेम के अंदर मैं कहता हूं फाइल नेम, ठीक है, और इसके साथ एक्सटेंशन क्या हो जाए, मर्ज होके दोबारा फाइल नेम के अंदर असाइन हो जाए, ठीक है। फिर इसके बाद ये जो हमारे पास ई है, इसके इमेज पाथ के अंदर मैं क्या स्टोर करवा रहा हूं, जो मैंने इमेज का फोल्डर बनाया था ना उसका पाथ स्टोर करवा रहा हूं। तो पाथ किस तरह से स्टोर करवाते हैं, इस तरह से, ठीक है। ये देखो मैंने बताया था जो टिल्ड का सिंबल है ये किसको रेफर करता है, ये जो हमारे पास प्रोजेक्ट है CRUD app with images, मतलब मैं बता रहा हूं कि हमारे पास ये मतलब जो टिल्ड का सिंबल है ये इसको रेफर कर रहा है, और इसके अंदर कौन सा फोल्डर मैंने बनाया था, images का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूं इस पाथ के अंदर, ठीक है, मतलब जो भी फाइल नेम है, जो भी फाइल नेम है वो इस स्ट्रिंग के साथ अटैच होके कहां पे स्टोर हो जाए, ई डॉट इमेज पाथ, मतलब ये वही इमेज पाथ है जो डेटाबेस के अंदर स्टोर होगा, ठीक है। फिर इसके बाद अब यहाँ पे मैं एक ये जो फाइल नेम है हमारे पास, ठीक है, इसके अंदर एक क्लास थी हमारे पास पाथ, इसका एक मेथड होता है कंबाइन, ठीक है, इसका एक मेथड होता है कंबाइन, और इसके अंदर सर्वर एक क्लास है उसका एक मेथड है मैप पाथ, ठीक है। और इसके थ्रू मैं यहाँ पे सबसे पहले ये वाला जो एड्रेस है, मतलब मैं सर्वर पे स्टोर करवा रहा हूं ये images के फोल्डर की डायरेक्टरी, ठीक है। और यहाँ पे आके अब मैं कहता हूँ कॉमा लगाता हूँ और फिर फाइल नेम, ठीक है, ये जो हमने वेरिएबल बनाया जिसके अंदर एक्सटेंशन है और फाइल नेम है, सही है। तो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, देखो इस वेरिएबल के अंदर अब मैं सर्वर के थ्रू, ठीक है, मतलब सर्वर के थ्रू मैं जो हमारा फोल्डर है और जो पाथ है वो मैं सर्वर के थ्रू कंबाइन करवा के दोबारा फाइल नेम में स्टोर करवा रहा हूं। ऐसा कर क्यों रहा हूं? क्योंकि देखो जो ये डायरेक्टरी है ना उसका एड्रेस हमने सर्वर पे भी स्टोर करवाना है, ताकि क्योंकि सर्वर ही क्या करेगा कि हमारी ये जो फाइल नेम है, ठीक है, फाइल नेम है और पाथ है, उसको इस फाइल नेम के अंदर क्या करवाएगा, स्टोर करवाएगा, ताकि हम images के फोल्डर के अंदर डेटा स्टोर कर सकें, ठीक है। ये हो गया। फिर इसके बाद अब यहाँ पे देखो ये जो ई है इसके अंदर जो इमेज फाइल थी प्रॉपर्टी, उसका एक मेथड होता है सेव एज, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या पास कर दूंगा, फाइल नेम, ठीक है, यही वाला वेरिएबल। देखो फाइल नेम के अंदर हमारे पास क्या है, पाथ है, images का पाथ है और साथ पूरी फाइल नेम है, ठीक है। तो यहाँ पे सेव एज की लाइन, ये जो लाइन है ये क्या करेगी, जो हमारा फाइल नेम है वो कहाँ पे सेव करवा देगी, हमारे images के फोल्डर के अंदर सेव करवा देगी, ठीक है, ये काम हो रहा है। फिर उसके बाद अब अब यहाँ पे मुझे वो जो हम यूज करते हैं, जो हमारे पास डी बी है, सही है, और उसका एक मेथड है, मतलब डी बी के अंदर एक डेटाबेस सेट है ना जिसका नाम क्या है, एम्प्लॉइज, और उसका एक मेथड है ऐड, ठीक है। तो इसके अंदर ऐड क्या हो जाए, ये ई, क्योंकि देखो ई के अंदर अगर यहाँ पे आओ, इस ई के पास कितनी चीजें आई हैं, I D आया है, नेम आया है, डेजिग्नेशन आया है और इमेज आई है, ठीक है। और मैंने क्या किया है, जो इमेज आई थी, ठीक है, हमारे पास इमेज फाइल की प्रॉपर्टी के पास, उसको मैंने यहाँ पे एक फाइल नेम के वेरिएबल के अंदर स्टोर किया, ठीक है, और वो फाइल नेम सेव कहाँ पे करवा दिया, हमारे उसके अंदर images के अंदर और images के फोल्डर के अंदर। और अब जो images का पाथ है, ठीक है, वो मैं कहाँ पे स्टोर करवा दूंगा, हमारे डेटाबेस के अंदर। मतलब ई के पास क्या क्या चीजें हैं, ई के पास पास इस वक्त I D है, नेम है, डेजिग्नेशन है, इमेज पाथ है और वो जो इमेज फाइल है, ठीक है, वो ई के पास है। और वो सारा डेटा मैं स्टोर कहाँ पे करवा रहा हूँ, डी बी का जो डेटाबेस सेट है एम्प्लॉइज, इसी के अंदर मैंने बताया था ना सारा डेटा स्टोर होता है, तो इसके अंदर अब मैं ऐड करवा रहा हूँ, ठीक है। मतलब ये एक लाइन है जो इंसर्ट का काम कर रही है, सही है बात याद रखना। और फिर जब आप इंसर्ट करवा दोगे तो इसी का एक मेथड होता है सेव चेंजेस, मतलब सेव भी हमें लाजमी करवाना होता है, ये पॉइंट है। और मैंने क्या बताया था, जब एक रो ऐड हो जाएगी तो ये सेव चेंजेस एक रो रिटर्न करेगी, तो उस रो को मैं कैच कर लेता हूं ए के वेरिएबल में, और अब इसके ऊपर कंडीशन लगाता हूं।
ठीक है। कंडीशन क्या लगा रहा हूं कि ए अगर बड़ा है जीरो से तो इसका मतलब इसके अंदर रो इंसर्ट हो चुकी है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे भाई जो हमने टेम्प डेटा में कॉपी कर लेता हूं यहाँ से, ठीक है, और यहाँ पे आके मैं इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और अब इस टेम्प डेटा का नाम मैं रखता हूं इंसर्ट मैसेज। आप इंसर्ट मैसेज रख लो या हम इस वक्त क्रिएट कर रहे हैं ना तो क्रिएट इसका नाम रख लो, ठीक है। तो अगर ए जीरो से बड़ा है इसका मतलब एक रो इंसर्ट हो चुकी है, तो मैसेज में क्या डिस्प्ले करवा दूंगा, इसको कहते हैं हम डेटा इंसर्टेड सक्सेसफुली, सही है, ये मैसेज प्रिंट हो जाए, ठीक है। अदरवाइज एल्स में, एल्स में वरना क्या हो, एल्स कब चलेगा, जब मतलब सेव चेंजेस नहीं हुए होंगे, ठीक है, मतलब जब एक रो इंसर्ट नहीं हुई होगी तब हमारे पास एल्स का पार्ट चलेगा। और यहां पे मैं कह देता हूं कि क्रिएट मैसेज जो है, ठीक है, इसके अंदर क्या आ, आ जाए, इसके अंदर मैसेज मैं डिस्प्ले करवा देता हूं डेटा not inserted, सही है, और यहां पे आके सक्सेसफुली हम हटा देते हैं, ठीक है। अब देखो ये जितने भी टेम्प डेटा है इनको मुझे व्यूज में कॉल करवाना है ना, ठीक है। तो देखो ये जो टेम्प डेटा है, सही है, मैं चाह रहा हूं जब ये वाला मैसेज चले, कौन सा, डेटा इंसर्टेड सक्सेसफुली, तो इसके बाद हमारी जो मॉडल स्टेट है, मतलब जो हमारे जितने भी टेक्स्ट बॉक्सेस हैं वो क्या हो जाए, क्लियर हो जाए, खाली हो जाए। और फिर रिटर्न, मतलब जैसे ही मैं इंसर्ट करूंगा तो मैं कहां पे चला जाऊं, इंडेक्स वाले एक्शन मेथड पे चला जाऊं जहां पे हमारा सारा डेटा है। तो मैं यहाँ पे एक मेथड यूज करता हूं रीडायरेक्ट टू एक्शन, ठीक है। तो कौन से एक्शन पे जाना है मुझे, इंडेक्स एक्शन पे जाना है, और वो कौन से कंट्रोलर में है, होम के कंट्रोलर में, ठीक है, सही है। तो अब देखो यहाँ पे जब इंसर्टेड होगा, मतलब जब सक्सेसफुली इंसर्टेड होगा तो वो इंडेक्स के एक्शन व्यू पे चला जाएगा। तो मतलब ये जो टेम्प डेटा है मैं डिस्प्ले कहाँ पे करवाऊंगा, इंडेक्स के व्यू पे। तो अब मैं आ जाता हूं इंडेक्स के व्यू पे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैं एक हेल्पर यूज करता हूं H T M L dot raw, ठीक है, और इसके अंदर मैं ये टेम्प डेटा पास कर देता हूं। क्यों रॉ के अंदर क्यों रखा, क्योंकि टेम्प डेटा के अंदर स्क्रिप्ट है, ठीक है, मतलब जावास्क्रिप्ट का कोड है, तो तभी मैंने ये रॉ यूज किया, ठीक है। अब देखो यही लाइन, मतलब ये टेम्प डेटा काम कब करेगा इंडेक्स में, जब रो ऐड हो जाएगी। लेकिन अगर रो ऐड नहीं हुई, ठीक है, मतलब अगर ये एल्स का पार्ट चला तो इसका मतलब वो कौन से व्यू पे रहेगा, वो हमारे पास क्रिएट के व्यू पे ही रहेगा। तो क्रिएट के व्यू में भी मैं ये वाली लाइन पेस्ट कर देता हूं टॉप पे, ठीक है। देखो यहाँ पे ये पेस्ट कर देता हूं ताकि जब एल्स का पार्ट चले तो यहाँ पे मैसेज क्या शो हो, डेटा not inserted. सही है, एक पॉइंट ये हो गया। फिर उसके बाद अब यहाँ पे देखो और भी टेम्प डेटा के मैसेजेस थे, मतलब साइज का मैसेज, ठीक है, मतलब अगर यूजर हमारे पास एक एम बी से बड़ी डालता है तो ये वाला टेम्प डेटा काम करेगा। ये एरर मैसेज डिस्प्ले कहां पे करवाएगा, उसी व्यू पे, क्रिएट के व्यू पे, क्योंकि एरर आ रहा है आगे नहीं जाने देगा। तो यहाँ पे क्रिएट में आता हूं मैं, और इसी तरह यहाँ पे H T M L helper का जो मेथड है रॉ, ठीक है, और इसके अंदर मैं पास क्या कर दूंगा, साइज मैसेज, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाओ, और अब साइज के बाद सबसे लास्ट क्या था, एक्सटेंशन, मतलब अगर फॉर्मेट का एरर आया, मतलब अगर उसने हमारे तीन फॉर्मेट के अलावा कोई चौथा फॉर्मेट दिया तो ये टेम्प डेटा काम करेगा। तो मैं यहाँ पे आता हूं, इसको क्रिएट के अंदर इसी के नीचे, ठीक है, यहाँ पे H T M L dot raw और इसके अंदर मेथड के अंदर पास कर देता हूं ये, ठीक है, मतलब ये एरर मैसेजेस हमें डिस्प्ले होंगे, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आता हूं, यहां तक मैं आपको रन करके दिखाता हूं तो आप रिजल्ट देखना, सही है। तो आप देखो यहाँ पे आता हूं मैं, क्रिएट के ऊपर क्लिक करता हूँ, क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो क्रिएट वाले टेम्पलेट पे हम आ जाएंगे, ठीक है। अभी देखो अगर मैं कोई भी डेटा नहीं देता, क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो वैलिडेशन मैसेज आएंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आके देखो अगर मैं अभी क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो ये रिक्वायर्ड है ना, तो ये हमें सबमिट नहीं करने देगा, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे images देता हूँ, ठीक है, और पहले एक्सटेंशन और साइज को चेक करते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, ब्राउज पे हम क्लिक करते हैं, ठीक है। देखो हमारे पास ये एक इमेज है फर्स्ट, ये वन एम बी से बड़ी है, ठीक है। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और ओपन इसको करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आ गई और अब क्रिएट करता हूँ। तो जैसे क्रिएट करूंगा अब आप रिजल्ट देखना क्या दिखा रहा है, image size should should be less than one M B, एक एम बी से कम होनी चाहिए, ठीक है। ये तो था साइज का मैसेज। फिर अगर आके मैं कोई चौथा फॉर्मेट देता हूँ तो देखो हमारे पास ये पाकिस्तान का फ्लैग है, इसकी एक्सटेंशन अगर आप देखो आइकन है, मतलब आइको एक्सटेंशन है। तो अगर इसको मैं ओपन करूं और अब यहाँ पे जाके क्रिएट पे क्लिक करूं, ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, फॉर्मेट not supported. और अगर मैं ओके करूं, ठीक है, और यहाँ पे आपको सही इमेज देता हूँ, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास यहाँ पे ये ये इमेज है रेड कलर के फ्लावर की, मैं ओपन करता हूँ और अब क्रिएट करता हूँ। तो जब मैं क्रिएट करूंगा, ठीक है, तो अब आप रिजल्ट देखना, देखो मैसेज क्या आया, डेटा इंसर्टेड सक्सेसफुली। और जैसे ही ओके करूंगा कहां पे रिडायरेक्ट हो जाऊंगा मैं, इंडेक्स के व्यू पे। तो देखो मैं ओके करता हूं तो देखो कहां पे आ गया, इंडेक्स के व्यू पे आ गया। लेकिन अभी देखो मसला क्या हो रहा है, इमेज देखो हमारे पास जो इमेज है वो किस फॉर्म में शो हो रही है, पाथ की फॉर्म में शो हो रही है। हमें पाथ शो नहीं करवाना, हमें एक्चुअल इमेज शो करवानी है। तो अब मैं किस में काम करूंगा, इंडेक्स के व्यू पे, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, इसको स्टॉप करते हैं।
ठीक है, इंडेक्स के व्यू पे आ जाते हैं, सही है। तो यहाँ पे आ जाओ। अब देखो ये जो फॉर ईच लूप है ये डेटाबेस से सारा डेटा गेट करके प्रिंट करवा रहा है, ठीक है। मतलब मॉडल में जो डेटा आ रहा है वो वन बाय वन आइटम में स्टोर करवा रहा है और आइटम के अंदर से नेम, डेजिग्नेशन और इमेज पाथ वो प्रिंट करवा रहा है डिस्प्ले फॉर्म में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये जो इमेज पाथ है, मतलब डिस्प्ले फॉर किस लिए यूज होता है, उसकी वैल्यू डिस्प्ले करवाने के लिए। वैल्यू तो डिस्प्ले करवा रहा है वो, लेकिन उसका पाथ डिस्प्ले करवा रहा है। हमें पाथ नहीं चाहिए, हमें इमेज चाहिए, ठीक है। तो मैं यहां से आता हूं, इसको हटाता हूं, ठीक है, और इसकी जगह हम एक टैग यूज करते हैं एच टी एम एल का, जिसका क्या नाम है, I M G, और इसके एस आर सी के अंदर, ठीक है, मतलब सोर्स के अंदर हमारे पास यहाँ पे एक क्लास यूज होती है यू आर एल, और उसका एक मेथड होता है हमारे पास कंटेंट, ठीक है। और अब कंटेंट कहां से आएगा, देखो मैंने क्या बताया, जो लूप है इसका जो वेरिएबल है आइटम, इसके पास डेटा आएगा ना वन बाय वन, मतलब एक रो आइटम के पास आएगी और उस रो में से आइटम नेम, डेजिग्नेशन, ये लूप प्रिंट करवा लेगा। फिर दूसरी रो मॉडल से उठ के आइटम के पास आएगी, उसका डेटा प्रिंट हो जाएगा। अब यहाँ पे कह रहा हूं क्योंकि जो डेटा आ रहा है ना वो आइटम के पास है, तो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूं, आइटम के अंदर यहाँ पे जो इमेज पाथ है, इमेज पाथ, ठीक है, मतलब आइटम का जो इमेज पाथ आ रहा है, अब ये U R L dot content पता है क्या करेगा, ये पाथ इसको फाइंड करेगा हमारे पैकेज के अंदर, मतलब हमारे images के फोल्डर के अंदर फाइंड करेगा और इमेज उसकी सोर्स में डिस्प्ले करवा देगा, मतलब इमेज डिस्प्ले हो जाएगी। और अब यहाँ पे आता हूं, इस इमेज की हाइट और विड्थ भी सेट करता हूँ, ठीक है। हाइट मैं यहाँ पे दे देता हूँ फॉर एग्जाम्पल अस्सी, ठीक है, और विड्थ भी मैं यहाँ पे इसको देता हूँ अस्सी, ठीक है। मतलब अब जो लिस्ट शो होगी टेबल के अंदर उसमें इमेज हमें नजर आएगी, सही है ना। तो यहाँ पे आता हूं, अब इसको रन करता हूं तो आप रिजल्ट देखना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब पाथ की जगह क्या डिस्प्ले हो रहा है, इमेज डिस्प्ले हो रही है, सही है। तो अभी अगर मैं यहाँ पे आऊं और क्रिएट न्यू पे क्लिक करते हैं, एक और डेटा इंसर्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आते हैं अली और इसको हम कह देते हैं इंचार्ज, और अब ब्राउज करके कोई दूसरी इमेज मैं डिस्प्ले करवाता हूँ, ये डेजर्ट की इमेज, ठीक है, क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो इमेज सही है, डेटा इंसर्टेड सक्सेसफुली, ओके करूंगा और रीडायरेक्ट हो जाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो देखो दोनों images बिल्कुल सही फॉर्म में हमारे पास आ रही है, ठीक है। अब अब क्या काम करना है हमें, अब अगर मैं एडिट के ऊपर क्लिक करूं, ठीक है, तो उसका डेटा, मतलब एडिट पे क्लिक करूं तो वो जो रो है उसका डेटा कहां पे ट्रांसफर हो जाए, एडिट की टेम्पलेट में ट्रांसफर हो जाए, ठीक है। देखो अगर मैं अभी क्लिक करूं तो एडिट का कोई एक्शन मेथड भी नहीं है, व्यू भी नहीं है। तो ऊपर देखो क्या हो रहा है, ये होम के किस मेथड के पास जा रहा है, एक्शन मेथड के पास, एडिट, और साथ क्या लेके जा रहा है, टू, ठीक है, जो आईडी है। तो मुझे एक अब मेथड बनाना है, एक्शन मेथड एडिट के नाम से, और उसके अंदर मैं एक पैरामीटर बनाऊंगा आईडी के नाम से, और ये टू उसके अंदर आईडी के अंदर पैरामीटर के अंदर सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे आके मैं इसको स्टॉप करता हूं, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं अपने होम कंट्रोलर के अंदर, ठीक है, और एडिट का मुझे बनाना है तो उसके लिए मैं ये डेटा यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, सही है, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, अब मैं इस एक्शन मेथड का नाम रख रहा हूँ एडिट, ठीक है, क्योंकि जब एडिट पे की लिंक पे क्लिक करेंगे तो इसके पास आएगा और साथ आईडी भी लेके आएगा, और उस आईडी को मैं कैच कर लेता हूं एक आईडी के वेरिएबल के अंदर, सही है। और अब यहाँ पे आता हूं, ठीक है, और अब यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूं कि मतलब मैं यहाँ पे आता हूं और इसका नाम रखता हूं मैं रो, सही है, या बल्कि हम इसको कह देते हैं एम्प्लॉय रो, सही है। और इसके अंदर मैं कह रहा हूं ये जो हमारे पास डी बी है, मतलब जो कंटेक्स्ट क्लास है जिसके अंदर डी बी सेट है, इसके अंदर मैं कंडीशन दे रहा हूं वेयर की, ठीक है। और मैं यहाँ पे कह रहा हूं एक वेरिएबल बना रहा हूं लैम्डा एक्सप्रेशन, सही है। और मैं कह रहा हूं जो मॉडल है इसकी जो भी आईडी है अगर वो बराबर है हमारे पैरामीटर वाले आईडी के, सही है, मतलब देखो, मतलब ये जो आईडी आ रही है, ठीक है, सही है। अब ये आईडी मैं कंपेयर करवा रहा हूं किसके साथ, जो हमारी प्रॉपर्टी है, और वो प्रॉपर्टी कहां पे मौजूद है, मतलब वो कॉलम हमारे एम्प्लॉइज के डी बी सेट के अंदर। तो मैं कह रहा हूं अगर जो आईडी आ रही है अगर वो बराबर है हमारे डेटाबेस के अंदर प्रॉपर्टी के साथ, तो उसकी फर्स्ट रो, ठीक है, मतलब उसकी जो पूरी रो है, फर्स्ट और डिफॉल्ट का मतलब उसकी पूरी रो गेट करो और कहां पे स्टोर करवा दो, एम्प्लॉय रो के ऑब्जेक्ट के अंदर। और अब यही ऑब्जेक्ट मैं पास कहां कर दूंगा, हमारे व्यू को पास कर दूंगा, ठीक है, सही है। और अब इस एडिट का मैं क्या बनाता हूं, टेम्पलेट बनाता हूं। तो इसके ऊपर राइट क्लिक करो, ठीक है, और ऐड व्यू में आ जाओ, ठीक है, और टेम्पलेट में आ जाओ, और यहाँ पे टेम्पलेट हम चूज करते हैं एडिट, और मतलब जो मॉडल क्लास बनेगी, मतलब एडिट में जो टेक्स्ट बॉक्सेस बनेंगे वो किसके थ्रू बनेंगे, हमारे पास एम्प्लॉय क्लास के थ्रू। एम्प्लॉय क्लास सेलेक्ट करो और नीचे एग्जाम्पल डी बी एंटिटीज, मतलब जो डेटा कंटेक्स्ट की क्लास थी, अब इसको मैं ऐड करता हूँ, ठीक है, देखो ऐड हो गया, सही है, ठीक है। लेकिन अगर अभी मैं यहाँ पे आके इसको रन करूं, ठीक है, तो आप रिजल्ट देखना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल अली की रो है, मैं इस पे एडिट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो एडिट पे क्लिक करूंगा, एडिट वाले टेम्पलेट पे जाएगा, तो देखो जो अली का डेटा था वो सारा आ रहा है। लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या हो रही है, देखो हमारे पास जो एम्प्लॉय इमेज है वो किस में आ रही है, टेक्स्ट बॉक्स में आ रही है, ठीक है। हमें टेक्स्ट बॉक्स नहीं चाहिए, बल्कि हमें यहाँ पे वही इमेज कंट्रोल चाहिए, ठीक है, चूज फाइल वाला जिसमें ब्राउज का ऑप्शन आ रहा था वो चाहिए, ठीक है। तो ये काम करना है, और फिर उसके बाद जब मैं सेव पे क्लिक करूं तो डेटा मेरा क्या हो जाए, एडिट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, इसको मैं स्टॉप करता हूं, ठीक है। अब एडिट वाले टेम्पलेट पे चलते हैं, ठीक है, सही है। तो यहाँ पे आते हैं, देखो हमारे पास ये इमेज पाथ। अब देखो एडिट में इमेज पाथ के लिए एडिटर फॉर है। एडिटर फॉर का मतलब ये जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स नहीं चाहिए हमें, वही फाइल वाला कंट्रोल चाहिए। तो मैं इन दो लाइंस को रिमूव करता हूँ, ठीक है, और क्रिएट में चलता हूँ। क्रिएट में हमने वो लाइन लिखी हुई थी ना, ठीक है, क्रिएट के टेम्पलेट में, तो वहीं से कॉपी कर लेते हैं ये वाली लाइन इनपुट वाली, ठीक है। इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है, सही। यहाँ पे आके मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और अब एक चीज नोट करो, मैं यहां से रिक्वायर्ड हटा रहा हूं। क्यों रिक्वायर्ड हटाया मैंने? क्योंकि अब मैं एडिट टेम्पलेट पे काम कर रहा हूं ना, इसका पॉइंट जरा गौर से सुनना, ठीक है। देखो जब हम एडिट करते हैं तो हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज होती हैं। एक पॉसिबिलिटी होती है कि हम इमेज चेंज करें और दूसरी पॉसिबिलिटी होती है कि हम इमेज के अलावा कुछ अपडेट करें, सही है, मतलब इमेज अपडेट नहीं करनी। तो देखो अगर मैं यहाँ पे रिक्वायर्ड लगाऊंगा ना, तो अगर मुझे इमेज के अलावा भी कुछ अपडेट करना पड़ा तो तब भी वो यहाँ पे हमें हाईलाइट करवाएगा कि इसमें लाजमी इमेज दो, ऐसा नहीं चाहिए हमें। तो तभी मैंने क्या हटा दिया, रिक्वायर्ड यहां से हटा दिया, ठीक है। और फिर अब देखो हमारे फॉर्म के अंदर क्या आ गया है, इमेज अपलोड आ गया, सही है, मतलब ये फाइल वाला कंट्रोल आ गया है। तो यहाँ पे अगर आप देखो जो हमारा बिगिन फॉर्म है वो खाली है, तो इसके अंदर भी डेटा देना है। तो मैं यहां से आता हूं, ये जो क्रिएट के अंदर हमने दिया था, ठीक है, बिगिन फॉर्म के अंदर ये डेटा हम यहीं से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, यहां से लेके ये जो इंक्रिप्शन टाइप थी ये भी चाहिए मुझे, सही है, तो यहां से लेके यहां तक मैं इसको कॉपी करता हूं, ठीक है, और यहाँ पे आके इसको पेस्ट करते हैं, ठीक है, और ये एक ब्रैकेट हटा देते हैं, ठीक है। मतलब अब जब मैं एडिट वाला फॉर्म सबमिट करूंगा तो अब वो क्रिएट पे नहीं जाएगा, बल्कि किस पे जाएगा, एडिट के ही post H T T P post version के पास जाएगा, सही है। और ये लाइन मैंने बताया था क्योंकि अब हमारे फॉर्म के अंदर चूज अपलोड, वो फाइल अपलोड वाला कंट्रोल है, तो तभी ये लाइन लाजमी ऐड करनी है, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे आऊं और इसको रन करूं तो आप रिजल्ट देखो, सही है। देखो अब मैं आता हूं, ये जो सेकंड रो है अली की, मैं इसके ऊपर एडिट पे क्लिक करता हूं। देखो एडिट पे क्लिक कर गया तो मैं कहां गया, अपने एडिट की टेम्पलेट में। अब देखो मसला क्या हो रहा है, अली और उसका डेजिग्नेशन, मतलब नाम और डेजिग्नेशन तो सही आ रहा है, लेकिन हमारे पास फाइल अपलोड कंट्रोल में उसका पाथ नहीं आ रहा। अब देखो प्रॉब्लम ये है कि फाइल अपलोड कंट्रोल के अंदर हम डेटा रिट्रीव नहीं करवा सकते, ठीक है, ये एक ड्रॉबैक कह सकते हो आप इस फाइल अपलोड कंट्रोल का, ठीक है। मतलब जो डेटा मुझे रिट्रीव करवाना है वो मैं इसके अंदर रिट्रीव नहीं करवा सकता। तो हम क्या करते हैं, मैं यहाँ पे ये कहता हूं कि जो डेटा मेरे पास आ रहा है, मतलब जब मैं एडिट पे क्लिक करता हूं लिंक पे, जो डेटा आ रहा है उसके साथ जो इमेज आ रही है वो इस फाइल अपलोड कंट्रोल के ऊपर नजर आए, ताकि हमें पता चले कि हम कौन सी इमेज एडिट कर रहे हैं। मतलब जो इमेज आ रही है ना वो मैं चाह रहा हूं इस फाइल कंट्रोल के ऊपर एक मैं इमेज का कंट्रोल रखूं और उसके अंदर वो इमेज गेट करूं, सही है। तो वो मैं कैसे करूंगा, देखो मैं यहाँ पे आता हूं, इसको स्टॉप करते हैं, ठीक है। अब देखो देखो यहाँ पे जब मैं एडिट के लिंक पे क्लिक कर रहा था तो उसकी आईडी यहाँ पे आ रही थी, सही है, इस पैरामीटर के पास, और उस पैरामीटर से मैं चेक करवा रहा था कि डेटाबेस में वो आईडी है, अगर है तो वो हमारे व्यू व्यू को पास हो जाए, ठीक है। अब इसके साथ साथ यहाँ पे मैं एक आ, क्या कर रहा हूँ, सेशन का एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, ठीक है, एक वेरिएबल बना रहा हूँ सेशन का, इसका नाम रखता हूँ इमेज, ठीक है। और मैं कह रहा हूँ ये जो एम्प्लॉय रोल है, ठीक है, एम्प्लॉय रो है, सही है, इसके अंदर जो भी हमारे पास इमेज पाथ आ रहा है, ठीक है, सही है, मतलब देखो इस जो भी आईडी उसको मिलेगी इस पैरामीटर से कंपेयर करवाने के बाद वो किस में आ जाएगी, एम्प्लॉय रोल में। अब मैं कह रहा हूं एम्प्लॉय रो में जो इमेज पाथ है, मतलब उसका इमेज पाथ गेट करो और कहां पे स्टोर करवा दो, इस सेशन के ऑब्जेक्ट के अंदर, जिसका नाम मैंने रखा है वेरिएबल का, सेशन वेरिएबल का इमेज। अब मैं इसको कॉपी करता हूं और अब मैं आता हूं एडिट में, ठीक है, और जहां पे ये मैंने फाइल अपलोड कंट्रोल डिस्प्ले करवाया हुआ था ना, इसके ऊपर मैं एक टैग ले लेता हूं, कौन सा, इमेज का, ठीक है, और इसकी एस आर सी के अंदर यहाँ पे जो हमने वही यूज किया था U R L dot content, ठीक है, और अब इसके अंदर मैं पास कर देता हूं वो सेशन का ऑब्जेक्ट और इसको कन्वर्ट करवा लेता हूं टू स्ट्रिंग के अंदर, ठीक है। ये आपको टू स्ट्रिंग शायद खुद लिखना पड़े, सही है, ठीक है। मतलब जब मैं एडिट पे क्लिक करूंगा, सही है, तो जो डेटा मैंने सेशन के ऑब्जेक्ट में भेजा था, मतलब पाथ भेजा था ना इमेज का, वो मैं कहां पे रिट्रीव कर रहा हूं, इस इमेज के सोर्स में रिट्रीव कर रहा हूं। मतलब वो ये जो फाइल अपलोड कंट्रोल है उसके ऊपर मुझे क्या नजर आएगी, इमेज नजर आएगी। इससे मुझे ये पता चलेगा कि मैं कौन सी इमेज को एडिट करना चाह रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे आता हूं, अब इसको मैं हाइट और विड्थ भी दे देता हूं, ठीक है, ये लाजमी है, सही है। तो हाइट और विड्थ मैं यहाँ पे इसकी कर देता हूं, वही अस्सी कर देते हैं, हाइट भी और विड्थ भी मैं इसकी कर देता हूं अस्सी, सही है। और इन दोनों के बीच में एक लाइन ब्रेक दे देता हूं, ठीक है। लाइन ब्रेक क्यों दे रहा हूं, ताकि ऊपर इमेज आए और इमेज के नीचे मेरे पास वो फाइल अपलोड का कंट्रोल आए, ठीक है। तो अभी अगर मैं यहाँ पे आऊं और इसको रन करूं तो आप रिजल्ट देखना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास सेकंड रो है, मैं इसके एडिट पे क्लिक करता हूँ, तो जैसे ही एडिट पे क्लिक करूंगा तो अब आप रिजल्ट देखना, देखो इमेज कंट्रोल के ऊपर वो पाथ आ रहा है, सही है, मतलब बता रहा है कि ये इमेज हम क्या कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, क्योंकि वो जो इमेज है वो मैं इस फाइल अपलोड के कंट्रोल में रिट्रीव नहीं करवा सकता, तभी मैंने एक अलग से इमेज में रिट्रीव करवाई है। तो अब देखो हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज हैं, दो पॉसिबिलिटीज क्या है कि या तो वो इमेज चेंज करके अपडेट करे या वो इमेज चेंज ना करके अपडेट करे, ठीक है। मतलब यहाँ पे अगर वो चाहता है कि मुझे इमेज अपडेट नहीं करनी, मुझे सिर्फ उसका डेजिग्नेशन अपडेट करना है, तो वो क्या करेगा, इमेज को खाली छोड़ देगा, ठीक है। मतलब ये जो फाइल अपलोड वाला कंट्रोल है उसको खाली छोड़ देगा, ठीक है। तो इस केस में भी अपडेट हो जाना चाहिए। लेकिन अगर वो कोई इमेज सिलेक्ट करता है, कोई न्यू इमेज देना चाह रहा है, तब सेव करता है तो तब भी अपडेट हो जाए, ठीक है। तो अब सबसे पहला हम काम करते हैं कि अगर वो इमेज चेंज करता है और फिर अपडेट करता है तो अपडेट हो जाए, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं कि अगर वो इमेज चेंज नहीं करता, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, देखो अभी मैं सेव पे अगर क्लिक करूं तो वो किस एक्शन मेथड के पास जाएगा, एडिट के पोस्ट वर्जन के पास जाएगा। तो अब मुझे उसका पोस्ट वर्जन बनाना है, तो मैं यहाँ पे आके इसको स्टॉप करता हूं, ठीक है। अब देखो ये जो एडिट है मैं इसी को कॉपी करता हूं और इसी के नीचे, ठीक है। अब ये वाला मेथड कब चलेगा, जब H T T P post request होगी, ठीक है, मतलब जब बटन पे क्लिक होगा। और यहाँ पे आके मतलब जब सेव पे क्लिक करेंगे तो उसका डेटा मैं कैच कहाँ पे करूंगा, एम्प्लॉय के एक ई वेरिएबल के अंदर, ऑब्जेक्ट के अंदर, ठीक है। और ये जो सारा डेटा ये मैं यहां से रिमूव कर देता हूं, ठीक है, ठीक है। और अब देखो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूं, इफ, यहाँ पे सबसे पहला इफ मैं लगा रहा हूं और कह रहा हूं कि जो हमारी मॉडल स्टेट है अगर वो वैलिड है, सही है, मतलब एडिट वाला जो फॉर्म है अगर उसमें कोई एरर नहीं है, तो जब मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा वो इसके पास आएगा तो चेक करेगा कि मॉडल स्टेट अगर वैलिड है तो वो ट्रू के बराबर होगी, अगर वो वैलिड नहीं है तो फॉल्स के बराबर होगी। तो मैं कह रहा हूं अगर हमारा एडिट का फॉर्म वैलिड है, मतलब उसमें अगर कोई एरर नहीं है तो क्या हो। अब यहां पे देखो, अब इसके अंदर मैं एक और if start कर रहा हूं, ठीक है, और इस इफ में कह रहा हूं कि अगर ये जो हमारे पास ई के पास जो इमेज फाइल है, इमेज फाइल क्या है, वो जो फाइल अपलोड वाला कंट्रोल है उसका नाम है, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं अगर वो नल नहीं है, मतलब अगर चूज अपलोड कंट्रोल को उसने नल नहीं छोड़ा, मतलब उसके अंदर कुछ ना कुछ है, तो कौन सा पार्ट चलेगा, इफ का पार्ट चलेगा, ठीक है। और अब इफ के पार्ट में मैं क्या करूंगा, देखो इफ के पार्ट में जो हमने क्रिएट में जो कोडिंग की थी ना, ठीक है, वो सारी मैं यहाँ पे कॉपी कर रहा हूं। कहां से लेके कहां तक कॉपी करूंगा, देखो यहां पे आता हूं, ये डेटा सही है, यहां तक मैं डेटा क्या कर रहा हूं, कॉपी कर रहा हूं, ठीक है।
सही है, इसके अंदर, ठीक है, किसके अंदर मैं कॉपी कर रहा हूं, अगर हमारी इमेज नल के बराबर नहीं है, मतलब इमेज अपलोड कंट्रोल अगर खाली नहीं है तो इसका मतलब कोई ना कोई इमेज है, सही है। तो यहां पे आके मैं वो सारा डेटा कॉपी कर लेता हूं, ठीक है, सही है, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूं, अगर हमारे पास नल नहीं है, ठीक है, मतलब इमेज अपलोड कंट्रोल के अंदर कोई ना कोई इमेज है, तो क्या हो, उसी तरह का सारा काम, फाइल नेम का वेरिएबल बन जाए, एक्सटेंशन का बन जाए, और फिर एक्सटेंशन को चेक करे, ठीक है, फिर साइज को चेक करे, सही है। और अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अब मैं एडिट करवा रहा हूं ना, मतलब एडिट के ऊपर काम कर रहा हूं, तो अब मैं यहाँ पे ये ऐड का मेथड यूज नहीं करूंगा, ठीक है, क्योंकि ऐड का मेथड इंसर्ट के लिए यूज होता है। मैं यहाँ पे कहता हूं जो डी बी है, ठीक है, इसके अंदर जो एंट्री हो रही है, एंट्री किसकी हो रही है, ई की, ई के पास आ रहा है ना सारा डेटा, तो मैं कह रहा हूं उसकी जो भी स्टेट है, मतलब उसका जो भी डेटा है वो आप क्या करो, हमारे पास एक क्लास है एंटिटी स्टेट, ठीक है, इसका ये एक नेम स्पेस के अंदर है, वो नेम स्पेस ऐड कर लेते हैं, ठीक है, using system dot data dot entity, ये लाजमी ऐड करना है तभी आप इस क्लास को यूज कर सकते हो, ठीक है। और इसकी एक प्रॉपर्टी है डॉट मॉडिफाइड, ठीक है, मतलब डी बी के अंदर जो एंट्री हो रही है किसकी, ई की, ई क्या है, मतलब जब मैंने एडिट पे क्लिक किया था, ठीक है, जब मैंने एडिट करके डेटा एडिट करके जब एडिट पे क्लिक किया था, मतलब पोस्ट रिक्वेस्ट हुई थी, तो डेटा किसके पास आ गया था, सारा ई के पास आ गया था। तो अब मैं कह रहा हूं कि ई के अंदर जो एंट्री हो रही है, ठीक है, देखो ई के अंदर जो एंट्री हो रही है, ठीक है, मतलब उसका जितना भी डेटा है, सही है, वो क्या करो, उसकी एंटिटी स्टेट को आप मॉडिफाई कर दो, मतलब अपडेट कर दो। और उसके बाद ये डी बी सेव चेंजेस ये लाजमी करवाना है, और फिर वैलिडेशन भी है। और अब मैं यहां पे कहता हूं डेटा इंसर्टेड सक्सेसफुली की जगह मैं क्या कह दूंगा, डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली। और इसके लिए टेम्प डेटा मैं बनाऊंगा, इसका नाम मैं रख देता हूं अपडेट मैसेज, ठीक है। और उसके बाद क्या हो, मॉडल स्टेट, मतलब सारा डेटा क्लियर हो जाए एडिट फॉर्म में से, और रीडायरेक्ट हम कहां पे हो जाए, इंडेक्स के एक्शन मेथड पे। मतलब यहां पे आप देखो, सही है, मतलब अगर इंसर्ट सक्सेसफुली हो जाए तो ये वाली तीन लाइन चलेंगी, अगर इंसर्ट सक्सेसफुल ना हो तो ये वाली एल्स का पार्ट चलेगा। और यहां पे आके मैं इसको कर देता हूं अपडेट, ठीक है, सही है। तो अब देखो ये जो अपडेट मैसेज है ये मुझे डिस्प्ले कहां पे करवाना है, इंडेक्स के व्यू पे, क्योंकि जब मैं अपडेट कर दूंगा मैं कहां पे चला जाऊंगा, इंडेक्स के व्यू पे चला जाऊंगा। तो ये जो इंडेक्स का व्यू है, ठीक है, जहां पे मैंने ये ऊपर एक और कॉल करवाया हुआ था ये क्रिएट मैसेज का, इसी के नीचे मैं आता हूं H T M L dot raw ठीक है, और इसके अंदर मैं ये अपडेट मैसेज का मतलब जैसे रीडायरेक्ट होके वो यहाँ पे आएगा तो अपडेट मैसेज का जो टेम्प डेटा था उसके अंदर क्या डिस्प्ले होगा, अपडेटेड सक्सेसफुली, सही है। और अब यही लाइन, ठीक है, यही लाइन मुझे स्टोर कहाँ पे करवानी है, एडिट के व्यू में। मतलब देखो अगर क्रिएट हो गया तो ये तो मैंने इंडेक्स के व्यू पे डिस्प्ले करवा दिया टेम्प डेटा, लेकिन अगर एल्स का मतलब अगर एल्स का चले और एल्स में क्या डेटा शो होगा हमें, डेटा not updated, ठीक है। तो ये मैसेज डिस्प्ले कहाँ पे होगा, ये उसी व्यू पे, मतलब एडिट के व्यू पे। तो एडिट के व्यू पे मैं यहाँ पे आता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आके ये जो टॉप है, ठीक है, यहाँ पे आता हूँ, मैं इसको कहता हूँ H T M L dot raw, ठीक है, और इसके अंदर मैं ये पास कर देता हूँ, ठीक है, ये नहीं है बल्कि इस तरह से, ठीक है, तो ये भी प्रिंट हो जाए, ठीक है। फिर इसके बाद एडिट में आते हैं। अब यहाँ पे देखो अपडेट मैसेज तो मैंने उसकी अपनी अपनी व्यूज में सेट करवा दिया। फिर अगर साइज का मैसेज आए कि आपका साइज वन एम बी से बड़ा है, तो ये कहाँ डिस्प्ले होगा टेम्प डेटा, ये भी उसी एडिट के व्यू पे डिस्प्ले होगा, ठीक है, क्योंकि एरर है ना, एरर आएगा तो उसी व्यू पे रखना है, आगे वाले व्यू पे नहीं लेके जाना, मतलब इंडेक्स वाले व्यू पे नहीं लेके जाना। तो मैं यहाँ पे आता हूं, इसी तरह H T M L dot raw, ठीक है, और इसके अंदर मैं पास कर दूंगा ये साइज मैसेज, ठीक है। और फिर इसके बाद लास्ट क्या था एक्सटेंशन के लिए, ठीक है, कि भाई फॉर्मेट not supported, मतलब तीन फॉर्मेट आप नहीं दे रहे, तीन फॉर्मेट में से आप कोई एक फॉर्मेट नहीं दे रहे, आप चौथा कोई फॉर्मेट दे रहे हो। तो मैं यहां से कॉपी करता हूं, तो ये भी डिस्प्ले होगा एरर मैसेज उसी एडिट के इसके अंदर, ठीक है। यहाँ पे आता हूं और इसके अंदर अब मैं ये पास कर देता हूँ, ठीक है, चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको हम रन करते हैं और रिजल्ट देखते हैं कि अगर मैं अभी इमेज दूं, ठीक है, मतलब इमेज अपलोड वाला कंट्रोल अगर नल नहीं है तो ये सारा काम होगा। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, आप इसको रन करते हैं तो रिजल्ट देखते हैं, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे आता हूँ, ये सेकंड रो है, इसके एडिट पे चलते हैं, ठीक है, सही है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल इमेज चेंज करता हूँ, ठीक है, मतलब अपडेट करके, जो पहली पॉसिबिलिटी है। ब्राउज में आओ, अब देखो अगर मैं वन एम बी से ज्यादा बड़ी इमेज दे दूं, ठीक है, तो यहाँ पे आओ, ओपन करते हैं इसको और अब मैं सेव पे क्लिक करता हूँ, तो देखो क्या आ रहा है, image size should be less than one M B, ठीक है, ओके करते हैं। एक तो ये था वैलिडेशन, क्योंकि देखो इंसर्ट करते वक्त भी चेक करवाना है और क्रिएट करते वक्त मतलब अपडेट करते वक्त भी चेक करवाना है, ठीक है ना, दोनों सिचुएशन में। तो अब दूसरी मैं देता हूं आइकन, मतलब कि चौथा फॉर्मेट, ठीक है, यहाँ पे आके ओपन करते हैं और अब इसको सेव पे क्लिक करता हूं, ठीक है। तो देखो अब क्या कह रहा है, फॉर्मेट not supported, ठीक है। तो अब मैं आता हूँ कोई इमेज चेंज करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आता हूँ, ये अभी हमारे पास डेजर्ट की इमेज है ना, मैं ये वाली, ठीक है, इमेज सेलेक्ट करता हूँ, ओके करता हूँ और अब सेव पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही सेव पे क्लिक करूंगा तो अब आप रिजल्ट देखना, डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली, और ओके करूंगा तो रीडायरेक्ट कहाँ पे हो जाऊंगा, इंडेक्स के व्यू में। यहाँ पे ओके करूंगा तो देखो इमेज चेंज हो गई, सही है। अब ये पहली पॉसिबिलिटी थी, मतलब कि अगर वो इमेज चेंज करके अपडेट करता है तब इस तरह से काम हो। लेकिन अब फॉर एग्जाम्पल मैं एडिट में जाऊं, अब मुझे फॉर एग्जाम्पल इमेज अपडेट नहीं करनी, मुझे सिर्फ डेजिग्नेशन अपडेट करना है, ठीक है। तो इमेज जो पुरानी वाली है वही दोबारा से सेट हो जाए। तो ये काम कैसे करेंगे, देखो मैं यहाँ पे आता हूं, इसको मैं स्टॉप करता हूं, ठीक है। तो देखो ये जो हमारे पास इफ था, कौन सा इफ था, नल वाला, ठीक है। मतलब अगर इमेज नल नहीं है, मतलब उसके अंदर कोई इमेज है, तो ये वाला सारा कोड चले। तो जहां पे ये एंड हो रहा है, ठीक है, सही है, एंड यहां पे हो रहा है, सही ना, देखो इस लोकेशन पे ये एंड हो रहा है। तो यहां पे अब मैं एल्स का पार्ट देता हूं, ठीक है। और एल्स का पार्ट कब चलेगा, जब इमेज दिए बगैर मैं अपडेट करवाऊंगा, ठीक है। मतलब जब मैं इमेज नहीं दूंगा, कुछ और अपडेट करवाऊंगा, तो तब आ, ये काम होगा, ठीक है। तो अब इसके अंदर मुझे कुछ डेटा यहां से कॉपी करना है, ठीक है। डेटा कौन सा कॉपी करना है, देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, ये डेटा यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, और ये एल्स के अंदर मैं पेस्ट करता हूँ। मतलब ये एल्स का पार्ट कब चलेगा, जब हमारे पास इमेज नहीं होगी, मतलब इमेज जब हमें अपडेट नहीं करवानी, कुछ और अपडेट करवाना है, तो एल्स का पार्ट चलेगा, ठीक है। तो अब मैं इसके अंदर क्या कह रहा हूँ, देखो ये जो हमारे पास ई है, इसके इसका जो इमेज पाथ है, मतलब अगर वो इमेज न्यू इमेज अपडेट नहीं करवा रहा तो मतलब पुरानी इमेज अपडेट करवानी है ना, और वो पुरानी जो इमेज थी वो मैंने कहां पे स्टोर की हुई थी, सेशन के वेरिएबल में, और उसका नाम क्या रखा था मैंने, इमेज। तो उसको टू स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने के बाद मैं कहां पे भेज दूंगा, इमेज पाथ में, ठीक है। मतलब पुरानी ही इमेज क्या हो जाएगी, फॉर्मेट हो जाएगी बाकी टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यूज के साथ, मतलब बाकी डेटा के साथ। तो अब मैं यहाँ पे आता हूँ, अपडेट मैसेज तो मैंने करवाया हुआ है, ठीक है, मतलब ये जो टेम्प डेटा है ये मैंने अपनी अपनी जगह पे कॉल करवाया हुआ है, ठीक है, अब दोबारा करने की जरूरत नहीं। तो मैं यहाँ पे आता हूँ और अब इसको एक दफा फिर रन करते हैं, देखते हैं अगर मैं बगैर अपडेट किए करूं तो काम होता है, सही है। देखो अब ये अली है ना, ठीक है, मैं यहाँ पे आता हूँ, इसके एडिट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, और अब इसकी इमेज चेंज नहीं करता, ठीक है, मतलब इसका मैं डेजिग्नेशन चेंज कर लेता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ सी ई ओ, ठीक है, और अब मैं यहाँ के सेव पे क्लिक करता हूँ, मतलब अब एल्स वाला पार्ट चलेगा, ठीक है। तो सेव पे क्लिक करते हैं तो अब देखो क्या आ रहा है, डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली, और जैसे ही ओके करूंगा यहाँ पे आ जाऊंगा तो देखो डेजिग्नेशन चेंज हो गया, लेकिन इमेज आपके पास वही की वही है, ठीक है।
सही है।